Hello students, BSc part two organic chemistry के पेपर टू के लिए हम चैप्टर Aldehydes and Ketones का अध्ययन कर रहे हैं और इस अध्ययन में हम कुछ स्पेसिफिक रिएक्शंस जो एल्डिहाइड और Ketones की होती हैं उनका अध्ययन करेंगे। तो ये जो नेम रिएक्शंस हैं हमें इन्हें नाम के साथ याद रखना बहुत आवश्यक है और इनको समझते हुए यदि हम इनको नाम से जोड़ते हुए याद रखेंगे तो हमें आसान तरीके से ये याद रखे जाएंगे। पहला जो हमारा अभिक्रिया है उसका नाम है benzoin condensation. Benzoin condensation aromatic aldehydes की स्पेसिफिक रिएक्शन होती है जो पोटेशियम साइनाइड के अल्कोहलिक सॉल्यूशंस के साथ गर्म किए जाने पर अल्फा हाइड्रोक्सी Ketones बनाते हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि ये एल्डिहाइड की अभिक्रिया है बेंजोइन कंडेंसेशन, और एल्डिहाइड की इनको हम डिटेल में आगे देखेंगे इनकी मैकेनिज्म्स के साथ। अभी हम केवल ये देख रहे हैं कि कितने प्रकार की नेम रिएक्शंस को हमको एल्डिहाइड Ketones चैप्टर में हमें याद रखना है। ये अभिक्रियाएं लगभग सत्रह अभिक्रियाएं हैं जिनका हमको अध्ययन करना है, तो हमें वो अभिक्रियाएं उनके नाम के साथ याद करनी है। जैसे बेंजोइन कंडेंसेशन, तो हमें याद होना चाहिए कि ये एल्डिहाइड की स्पेसिफिक अभिक्रिया है और इस अभिक्रिया में क्या उत्पाद बनता है। <clears throat> Potassium cyanide की प्रेजेंस में एरोमेटिक Aldehydes जब अल्कोहलिक सॉल्यूशन में गर्म किए जाते हैं तो ये अभिक्रिया होती है। इसी प्रकार से दूसरी अभिक्रिया जो है एल्डोल कंडेंसेशन, तो बेंजोइन कंडेंसेशन और एल्डोल कंडेंसेशन जो है ये Aldehydes की स्पेसिफिक अभिक्रियाएं हैं। एल्डोल कंडेंसेशन में भी हम डाइल्यूट बेस या एसिड की उपस्थिति में एल्डिहाइड या कीटोन के दो अणु मिलकर कंडेंस होते हैं और बीटा हाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या बीटा हाइड्रोक्सी Ketones बनाते हैं, तो ये एल्डोल कंडेंसेशन कहलाता है। एल्डिहाइड, दो Aldehydes के बीच में से वाटर मॉलिक्यूल का निकलना और उन दोनों अणुओं का जुड़ना, एल्डोल कंडेंसेशन। इसी प्रकार से अगली अभिक्रिया जो हमें अध्ययन करनी है वो है पर्किन्स रिएक्शन। पर्किन्स रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है एल्डिहाइड Ketones की और ये एरोमेटिक हैलाइड्स के साथ में होती है। एरोमेटिक हैलाइड्स को जब अल्फा हाइड्रोजन वाले एसिड अनहाइड्राइड के साथ क्षार की उपस्थिति में गर्म किया जाता है तो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड एसिड्स बनते हैं।
जैसे इसका एग्जाम्पल हम देखते हैं, बेंजल्डिहाइड को सोडियम एसीटेट की उपस्थिति में एसिटिक अनहाइड्राइड के साथ अगर हम करते हैं गरम तो सिनेमिक एसिड बनता है। तो हमें याद रखना है कि पर्किन अभिक्रिया एरोमेटिक एल्डिहाइड जैसे बेंजल्डिहाइड की अभिक्रिया है जो हमें अनसैचुरेटेड एसिड देती है, यानी सिनेमिक एसिड देती है। तो इसको हमें इस तरह से जोड़ते हुए याद रखना है। पर्किन्स रिएक्शन बेंजल्डिहाइड की अभिक्रिया है जो सिनेमिक एसिड देती है। तो इतना भी अगर हम पर्किन के साथ में याद रखेंगे तो हमें आसानी से जब ये नाम आएगा तो हमें याद आ जाएगा कि बेंजल्डिहाइड से हमें सिनेमिक एसिड बनाना है। तो यह अभिक्रिया पर्किन अभिक्रिया कहलाती है और यह एल्डिहाइड से जुड़ी हुई है। तो इस तरह से जोड़ते हुए हम इन नामों को याद रखें और कोशिश करें कि हम इन पूरी सत्रह अभिक्रियाओं को पहले हम नाम याद रखें अभिक्रिया के साथ में, उसके बाद हम क्रियाविधि का अध्ययन करें। तो अगली अभिक्रिया जो नोवेंजेल रिएक्शन है, नोवेंजेल रिएक्शन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है जिसमें कार्बोनाइल ग्रुप के ऊपर अभिक्रिया है, क्षार कैटलिस्ट, बेस कैटलिस्ट जो है वो प्रेजेंट अगर होता है तो एक्टिव मिथाइलिन ग्रुप वाले यौगिकों के साथ कंडेंस्ड नोवेंजेल अभिक्रिया होती है। तो नोवेंजेल अभिक्रिया बहुत इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है, यह भी हमें याद रखना है कि ये एल्डिहाइड Ketones में पाई जाती है। Condensation with ammonia and its derivative, तो C double bond O carbonyl group containing जो भी कंपाउंड्स हैं एल्डिहाइड Ketones के, उनकी अमोनिया के साथ अभिक्रिया और अमोनिया के कई डेरिवेटिव्स के साथ अभिक्रिया, ये बहुत इंपॉर्टेंट अभिक्रिया है क्योंकि अमोनिया या एन एच टू एमीन्स और अमोनिया के साथ यह यूरोट्रोपिन एक बहुत इंपॉर्टेंट मॉलिक्यूल है, यूरोट्रोपिन का निर्माण करता है। इसी प्रकार से यहाँ पर मैलाकाइट ग्रीन बनता है और कई इम्पॉर्टेंट मॉलिक्यूल्स बनते हैं जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट होते हैं, तो इसलिए हमें इनका अध्ययन आवश्यक है। तो condensation C double bond O group का अमोनिया के साथ, ये हाइड्रोबेंजेमाइड, एन बेंजाइलिडिन मिथेनेमाइड, इस तरह से मेथिनेमीन और मैलाकाइट ग्रीन, ये डाइज इत्यादि बनाने के लिए इनका उपयोग रहता है। छठी अभिक्रिया जो है यह विटिग रिएक्शन और सातवीं अभिक्रिया मैनिक रिएक्शन। तो हम दोबारा से एक बार देखते हैं ये सात अभिक्रियाएँ कौन-कौन सी हैं जो हमें याद करनी है। Benzoin condensation, aldol condensation, Perkins reaction, Knoevenagels reaction, condensation with ammonia and its derivative, Wittig reaction and Mannich reactions. उसके बाद कुछ और अभिक्रियाएँ हैं जो carbonyl group C double bond O की वजह से होती हैं एल्डिहाइड और Ketones में। ये अभिक्रियाएँ आठ अभिक्रियाएँ हैं और इनका पर्टिकुलर नाम है, या तो रिएजेंट है या तो प्रोडक्ट है। तो हमें याद रखना है कि किस रिएजेंट के साथ ये अभिक्रिया कर रही है, तो कौन-कौन से रिएजेंट हैं जो कार्बोनाइल पर किस प्रकार से ऐड होते हैं। जैसे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट है तो यह किस प्रकार ऐड होता है, इसकी क्रियाविधि क्या रहेगी। तो reactions with Grignard reagent, reaction with acetylides, polymerization reactions, Lederer Manasseh's reaction, name reaction है ये, क्लेजन कंडेंसेशन, ये भी एल्डिहाइड कीटोन से जुड़ी हुई कंडेंसेशन है, Claisen's reaction, Claisen Schmidt reaction, यह भी एल्डिहाइड कीटोन से जुड़ी हुई रिएक्शन है, रिफॉर्मेट्स की रिएक्शन, ये हमने पढ़ा है ट्वेल्थ में एल्डिहाइड Ketones के लिए नेम रिएक्शंस में। टिशिंको रिएक्शन, ये भी हम पढ़ के आए हैं ट्वेल्थ में। हम एक बार वापस से रिकॉल करेंगे कि ये अभिक्रियाएँ कौन-कौन सी हैं जो नाम हम यहाँ पर देख रहे हैं। और हैलोफॉर्म रिएक्शन, तो ये सात अभिक्रियाएँ हमने पहले देखी और आठ अभिक्रियाएँ ये जो अलग-अलग रिएजेंट्स जिनमें सब में अलग-अलग रिएजेंट्स हैं और इनके कारण इनका नाम है, यानी उस रिएजेंट के कारण ही यह स्पेसिफिक अभिक्रिया कहलाती है। तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के साथ, एसिटिलाइड्स के साथ polymerization, Lederer Manasseh reaction, Claisen condensation, Claisen reaction, Claisen Schmidt reaction, Reformatsky reaction, Tischenko reaction और हैलोफॉर्म रिएक्शंस। तो सात और आठ ये कुल पंद्रह अभिक्रियाएँ हैं, ये हमें याद करनी है। और उसके बाद दो अभिक्रियाएँ, ऑक्सीडेशन इनका किस प्रकार से होता है Aldehydes का और Ketones का, उनका क्या प्रोडक्ट बनता है, यह हमें डिटेल में देखना है। और रिडक्शन इनका किस प्रकार से होता है, चार प्रकार के रिडक्शंस, पांच प्रकार के रिडक्शंस का अध्ययन हमको करना है, जिसमें अलग-अलग रिएजेंट्स के कारण अलग-अलग प्रोडक्ट्स बनते हैं और एंड प्रोडक्ट जो पूरा रिड्यूस होकर बनता है वह क्या बनेगा ये हमें देखना है। तो हम देख सकते हैं पहली नेम रिएक्शंस जो एल्डिहाइड Ketones की स्पेसिफिक रिएक्शंस हैं, दूसरी रिएक्शंस जो रिएजेंट की वजह से रिएक्शंस हो रही हैं, तीसरी ऑक्सीडेशन और चौथी रिडक्शन। तो रिडक्शन में भी रिएजेंट इंपॉर्टेंट है, अलग-अलग रिएजेंट जैसे मीरवान पोंडॉर्फ वर्ले रिएक्शन, ये भी नेम रिएक्शन है लेकिन ये रिडक्शन की अभिक्रिया है, तो हमें याद रखना है मीरवान पोंडॉर्फ वर्ले रिडक्शन है, एमपीवी रिडक्शन इंपॉर्टेंट रिडक्शन है, क्लीमेंसन रिडक्शन है, तो रिडक्शन के अंदर हम इसको याद रखेंगे। वोल्फ किश्नर रिडक्शन एक और प्रकार का अपचयन है, L I A L H four की प्रेजेंस में जो रिडक्शन है, और सोडियम बोरोहाइड्रेट यानी N A B H four इसकी प्रेजेंस में किस प्रकार से एल्डिहाइड और Ketones रिड्यूस होते हैं। तो रिडक्शन, ऑक्सीडेशन और नेम रिएक्शंस पहले हम इनको याद कर लें। सत्रह हमारे पास सत्रह प्रकार की नेम रिएक्शंस हैं एल्डिहाइड Ketones में जो हमें याद रखनी है।